हेलो दोस्तो, आझ मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैं किस मायक से वाइस ओवर करती हूँ और मैं अपने वीडियो को कैसे एडिट करती हूँ तो मैं आझ आपको फुल टूटोरियल देने वाली हूँ इसले इस वीडियो को skip मत करना, इसे लास तक जरूर देखना तो दोस्तो आपका सवाल था कि मैं कौन सा माइक यूज करती हूँ तो दोस्तो वैसे तो मेरे पास दो माइक है जो ये हैं एक वायर वाला माइक है तो दोस्तो जो ये वायर वाला माइक है वो वाल्टा कंपनी का है बट मुझे इसमें दिक्कत यह होती है कि जो बाहर की noise होती है इसमें वो बहुत ज़्यादा आवाज आती है बाहर की जो noise है फाल्तू noise इसमें बहुत ज़्यादा सुनाई देती है इसलिए मैं इस mic का use बहुत कम करती हूँ ना के बराबर और दोस्तों जो second mic है वो मेरे पास wireless माइक है यह बट इसमें मुझे एक दिक्कत लगती है कि इसमें जो मेरी voice है वो बहुत ज्यादा मोटी आती है इसलिए मैं प्रिफेर नी करूंगे आपको और आप यह जानना चाते थे कि मैं voice जो recording है वो कैसे करती हूँ तो मैं आपको real बताऊं और सही बताऊं with proof तो मैं अ इसका मतलब यह है recording on है तो दोस्तों जो आपका next question हमीशा रहता है कि मैं अपनी वीडियोस है जो edit कैसे करती हूँ और किस एडिट करती हूँ वह insert app है क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा easy है और beginners के लिए तो बहुत ही ज्यादा helpful है तो चलिए आए सुरू करते हैं इसका tutorial तो द करना है तो यह कुछ इस तरीके से दिखाइदे अब हमें क्रॉप के option में क्लिक करना है और one ratio one पे क्लिक करना ह है अब इसे थोड़ा सा ऊफर का ले जाना है इस frame में हमें fit करना है देखो यह fit हो गया है अब यह कुछ इस तरीके से बन जाएगा अब हमें इसकी volume को भी पूरा zero कर देना है अब क्या करना है अब जो यह music का option दिख रहा है इसे click करना है और my music में जाकर यहां हमने जो अपनी voice record करी होगी वो आपको मिल जाएगी उसमें click करना है और इसमें जो pencil वाला icon दिख रहा है इसमें click करना है और जो volume है उसको बढ़ा देना है ऐसे ही आपको सारी voice recording लगा लेनी है अब देखो दोस्तों जो मेरे words हैं वो इसमें match नहीं हो रहे हैं इसलिए मैं क्या करूंगी या तो मैं इसकी speed को slow कर दूंगी या तो मैं इ सिमेंट में डूबोने वाला scene है इसमें मुझे effect चाहिए sound effect तो मैं क्लिक करूंगी और जो effect वाला option है इसमें click करूंगी यहां मुझे बहुत सारी effect मिलेंगे और इसमें से मैं एक effect को choose कर लूँगी अब दोस्तों मैं इस वीडियो को जो है download कर लूँगी और इसके बाद मैं background है उसे black कर दूँगी और मैं इसकी speed भी बढ़ा दूँगी अब मैं text में जाओंगी और text में जाके मैं देशी जुगार करके लिखूंगी और इसे आप किसी भी color में change कर सकते हैं और किसी भी font में change कर सकते हैं तो देखिए मेरी video कुछ इस तरीके से बनकर तयार है अब मैं इसे save कर लूँगे अब हमारा जो tutorial है video पूरा बनकर तयार है तो दोस्तों मिलते हैं next video में I hope आप सभी को ये video बहुत ही helpful लगी होगी इसलिए दोस्तों प्लीज इस वीडियो को एक like और channel को subscribe कर दीजे धन्यवाद